हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपने पहले चैप्टर रसायन विज्ञान की कुछ मूल अवधारणाएँ के नेक्स्ट टॉपिक संख्याओं के निकटतम को व्यक्त करना, राउंडिंग ऑफ द फिगर्स, इसका अध्ययन करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने सार्थक अंकों का अध्ययन किया था। आज हम सार्थक अंकों को निकटित करना सीखेंगे। तो आइए इसका अध्ययन करते हैं। तो सार संख्याओं के निकटतम को व्यक्त करना, राउंडिंग ऑफ द फिगर्स, परिणाम को आवश्यक सार्थक अंकों तक व्यक्त करने के लिए संख्याओं के निकटतम के लिए निम्नलिखित नियम है। तो संख्याओं का जो निकटतम है उसके लिए नियम दिए गए हैं, उस प्रकार से हम उनको निकटित करते हैं। निकटित मतलब छोटा करना। तो पहला है, यदि सबसे दाईं ओर वाला अंक जिसे हटाना हो, जैसे जो सबसे लास्ट वाला अंक होता है जिसको हम हटाना चाहते हैं, पाँच से अधिक हो तो उससे पहले वाले अंक का मान एक अधिक कर दिया जाता है। अगर वो पाँच से क्या होगा, अधिक होगा, तो पहले वाले जो उससे पहले वाला अंक होगा उसका एक मान अधिक कर दिया जाएगा। जैसे इसका आपका ये उदाहरण भी दे रखा है, two point five six eight दिया हुआ है। इसको अगर हमने निकटित करना है तो इसमें जो लास्ट अंक है जिसको हटाना है वो है आठ, इसका मतलब वो पाँच से ज़्यादा है। तो पाँच से अधिक होने के कारण ये क्या हो जाएगा, ये जब जब हम इसको हटाएँ हटाएंगे तो यहाँ एक बढ़ा देंगे तो ये टू फाइव सेवन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव सेवन, एक बढ़ गया इसमें, क्योंकि जो लास्ट अंक था जिसको हम हटा रहे थे वो पाँच से अधिक था। ठीक हो गया। वैसे ही अगर हम इसका दूसरा एग्जाम्पल ले लें, ट्वेल्व पॉइंट जीरो सिक्स है, बारह दशमलव जीरो छः, इसमें भी क्या है कि जो लास्ट अंक है वो पाँच से ज़्यादा है, छः है, तो इसमें क्या होगा, ये जीरो के बाद एक अंक और बढ़ जाएगा तो ये एक हो जाएगा, तो हमारे पास आ जाएगा बारह ट्वेल्व पॉइंट वन, बारह दशमलव एक। ठीक हो गया। तो ये पहला नियम है कि अगर जो सबसे दाईं ओर वाला अंक हो जिसको हमें हटाना है वो पाँच से अधिक होगा तो उससे पहले वाले अंक का मान एक अधिक कर दिया जाता है। तो ये आपका इसमें इसमें न्यूमेरिकल भी आता है और ये आपके एनसीईआरटी किताब में सवाल भी है। तो इसका जो दूसरा नियम है, दूसरा नियम है यदि सबसे दाईं ओर का हटाए जाने वाला अंक, जो सबके दाईं ओर का जो हटाए जाने वाला अंक है पाँच से कम हो तो उससे पहले वाला अंक को बदला नहीं जाएगा। तो इसका जो दूसरा नियम है कि अगर जो सबसे दाईं ओर वाला जिसको हम हटाना चाह रहे हैं अगर वो पाँच से कम है तो उससे पहले वाले अंक को नहीं बदला। जैसे हम इसका उदाहरण ले लेते हैं कि एक, एक हमने उदाहरण लिया हुआ है, इसका उदाहरण लिया हुआ है three point four two four, तो इसमें जो लास्ट अंक है वो फोर है, इसका मतलब पाँच से कम है। अगर हम इसको हटाना चाहते हैं तो हमें सीधे सीधे क्या लिखना पड़ेगा, थ्री पॉइंट फोर टू। तो इसमें क्या है, जो अंक नहीं बढ़ाया जाएगा क्योंकि ये पाँच से कम है। वैसे ही अगर हम इसका एग्जाम्पल लेना अगला twenty four point one two three है, चौबीस दशमलव एक दो तीन, तो इसमें भी जो लास्ट अंक है वो आपका क्या है, पाँच से कम है। तो अगर हम इसको हटाना चाहते हैं तो हम लिखेंगे चौबीस दशमलव एक दो। ठीक हो गया, ऐसे उधर जाएगा। ठीक, अगर पाँच, ये दूसरा नियम है, पाँच से कम होने पर जो उससे पहले वाले अंक है उसको बदला नहीं जाता, जैसा है वैसा उतार दिया जाएगा। तीसरा नियम है, तीसरा नियम है, यदि सबसे दाईं ओर का हटाया जाने वाला अंक पाँच हो, इससे पहले वाला हमने पाँच से अधिक और पाँच से कम वाला पढ़ा था, इसमें है पाँच हो तो उससे पहले वाला अंक सम होने की स्थिति में बदला नहीं जाएगा। अगर वो सम है, सम मतलब आप समझते होंगे, सम और विषम आप जानते होंगे, जैसे दो, चार, छः, आठ, ये सम हो गए, विषम आपका एक, तीन, पाँच, तो ये विषम हो गए, इवन और ऑड हो गया आपका। तो परंतु विषम होने पर एक अंक बढ़ा दिया जाता है। अगर पाँच है लास्ट वाला अंक और उससे पहले वाले अंक अगर सम है तो उसे नहीं बदला जाता, वो वैसे के वैसे ही लिखा जाता है। परंतु अगर विषम है तो उसमें क्या हो जाता है, एक बढ़ा दिया जाता है। जैसे हमारे पास एग्जाम्पल है फाइव पॉइंट थ्री फाइव, ठीक हो गया। तो इसमें लास्ट वाला अंक जो है फाइव है, परंतु इससे पहले वाला अंक क्या है, तीन है, तीन क्या है, एक विषम संख्या है। तो इसमें क्या होगा, एक बढ़ा दिया, एक अंक इसका बढ़ा दिया जाएगा, तो ये हो जाएगा फाइव पॉइंट फोर। क्योंकि हमने फाइव हटाना है तो हम फाइव पॉइंट फोर कर देंगे। इसी प्रकार सिक्स पॉइंट टू फाइव है, इसमें भी फाइव को अगर हमने हटाना है तो इससे जो पहले वाला अंक है वो है दो, तो ये एक सम संख्या है, तो इसको नहीं बदला जाएगा, तो ये सिक्स पॉइंट टू हो जाएगा। ठीक हो गया। तो ये जो है, ये जो नियम थे, ये संख्याओं को निकटतम करने के नियम हैं। तो इसी प्रकार जो आपकी एनसीईआरटी किताब में सवाल हैं उनको भी आप सीखेंगे और बनाएंगे और इन नियमों को समझने का प्रयास करेंगे। Thank you. इसमें जो फिर इसके बाद जो इसका अगला टॉपिक आता है वो है, वो आता है वैज्ञानिक संकेतन, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं साइंटिफिक नोटेशन। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है वैज्ञानिक संकेतन कि किसी भी बड़ी संख्या को अगर हम वैज्ञानिक संकेतन में लिख सकते हैं तो वो हमारे लिए क्या होता है, उसका कैलकुलेशन थोड़ा ईजी हो जाता है। तो इसमें पॉइंट कैसे लगाया जाता है, कैसे हटाया जाता है, तो इसके बारे में इसका अध्ययन करेंगे। तो वैज्ञानिक संकेतन में प्रत्येक संख्या n into ten to the power n, n यहाँ कैपिटल है और ten to the power n में स्मॉल है, तो n into ten to the power n में लिखी जाती है। यहाँ n, जहाँ जो आपका n बराबर जो कैपिटल एन है बराबर है एक संख्या जो दशमलव के बाईं तरफ है तथा उसमें एक अशून्य अंक है। एक अशून्य अंक मतलब शून्य के अलावा कोई भी अंक होगा, जैसे एक दो तीन चार पाँच, तो ये शून्य के अलावा अशून्य अंक है। और n जो है दस की घात जो कि धनात्मक ऋणात्मक अथवा शून्य भी होती है, वो आपका धनात्मक भी होती है, ऋणात्मक भी होती है और शून्य भी होती है, टेन टू दी पावर होगी वो दस की घात होगी। ठीक है, तो घात के रूप में एक राशि को लिखने के लिए उस स्थान की गणना कर लेनी चाहिए जहां से दशमलव को हटाया गया है। जहां से हमने दशमलव को अगर आगे खिसका रखा है तो पॉजिटिव में आएगी, अगर पीछे खिसका रखा है तो नेगेटिव। तो, तो जितनी भी आपको घटा रखा है उसको हम घात के रूप में उनसे उस, उसकी क्या कर लेंगे, गणना कर लेंगे। तो घात के रूप में एक राशि को लिखने के लिए उस स्थान की गणना करनी चाहिए जहां से दशमलव को हटाया गया है, जहां से आपने हटा के हटा रखा है और जहां लगा रखा है उस स्थान की आप गणना कर लेंगे। उसके बाद इसमें है घात धनात्मक होगी यदि दशमलव बाईं तरफ ले जाया जाए। यदि दशमलव को अगर हम बाईं तरफ ले जाएंगे तो घात क्या हो जाएगी, धनात्मक हो जाएगी। और तथा घात ऋणात्मक होगी या दशमलव दाईं तरफ, अगर हम उसको दशमलव को दाईं तरफ ले जाएंगे तो घात आपकी क्या हो जाएगी, ऋणात्मक हो जाएगी। तो इसके एग्जाम्पल समझ लेते हैं। जैसे कि हमने ये ये लिखा हुआ है आपका चालीस हज़ार चार सौ है, ठीक है नहीं है, और पॉइंट ज़ीरो है। अब इस पॉइंट को हमने किसका आगे कहाँ लगाना है, यहाँ पहले उस पर लगा देना है। तो अशून्य अंक मतलब एक अशून्य अंक आना है, तो हमारे पास जो ये आएगा ये हम इसको लिख सकते हैं फोर पॉइंट ज़ीरो फोर, क्या लिख सकते हैं, फोर पॉइंट ज़ीरो फोर। आपने इतने आगे खिसका दिया है ये, ठीक है नहीं है। तो आपकी जो आपने एक तो ये पहले ही लिख दिया क्योंकि आपके ये तो अंक तो आएंगे, या तो आप पूरे भी लिख सकते हो four point zero four zero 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 ये भी लिख सकते हो। नहीं, अगर वैसे जीरो का कोई मतलब नहीं होता तो आप into ten to the power क्या कर देंगे इसको, four point zero point ten to the power क्या आ जाएगी आपकी, कितने अंदर किसका रखा आपने, एक दो तीन चार, तो टेन टू दी पावर चार, प्लस प्लस आएगी या माइनस आएगी। इसमें लिख रहे हैं देखिए आप, घात धनात्मक होगी यदि दशमलव बाईं तरफ ले जाए तो इसको बाईं तरफ ले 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 गए हम घात को, तो एक दो तीन चार, तो ये आज चार आ जाएगी, टेन टू दी पावर चार, तो ये धनात्मक होगी, ठीक है। वैसे ही अगर इसका एग्जाम्पल ले लें हम, एक हमारे पास एग्जाम्पल है zero point zero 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 four zero four, ठीक है। इसको भी अगर हम ऐसा लिखना चाहें तो फोर पॉइंट ज़ीरो फोर, अगर आप पूरा उतारना चाहते हैं तो आप जीरो जीरो करके लिख सकते हैं, नहीं तो उसका कोई मतलब नहीं होता ज़्यादा जीरो का। अब इसमें आपने कितने अंदर खिसका रखा है, देखिए आप, आप यहाँ लाए हैं दशमलव को, आप यहाँ ला रखे हैं, तो एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच तो आपका, क्योंकि आप घात ऋणात्मक होगी तो दशमलव को दाईं तरफ ले गए आप, और आपने पाँच अंक, पाँच अंकों के अंदर आप दाईं तरफ ले गए हैं, तो ये आ जाएगा ten to the power minus five, ठीक हो गया। तो इस प्रकार से हमने क्या करना है, इसको वैज्ञानिक संकेतन में हमें लिखना है, क्योंकि आपकी ये एनसीईआरटी किताब में भी इसके से संबंधित सवाल हैं, उनको आप बनाने का प्रयास करेंगे और इसको समझने का प्रयास भी करेंगे। अगर मैं इसी के से, क्योंकि वैज्ञानिक संकेतन जो है इससे क्या होता है कि आपका जो सवाल है वो बहुत ईजी हो जाता है, कैलकुलेशन बहुत ईजी हो जाता है। तो इसको आपने समझना है और इसको ज़्यादा अधिक से अधिक समझने का प्रयास करना है। Thank you.